तो कैसे हैं आप लोग फ्रेंड, आज हम बात करने वाले रेलवे में फ्रेंड जो कि एक और शानदार वैकेंसी फ्रेंड निकल के आ चुका है। देख सकते हैं फ्रेंड दिल्ली में, जो कि आज हम इसी के बारे में फ्रेंड बात करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड मैं बताता हूँ आपको कि क्या वैकेंसी है, क्या डिटेल्स है, कब से स्टार्ट फ्रेंड होने वाला है। तो आप लोग को फ्रेंड मैं बता दूँ ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन है जो मैंने ओपन करके रखा हुआ है। देख सकते हैं फ्रेंड आप लोग, अगर आप लोग फ्रेंड ऐसे कैंडिडेट हैं जो रेलवे में फॉर्म भरना चाहते हैं, जो कि वेल्डर या इलेक्ट्रिशियन या जो भी फ्रेंड आपने फिटर वगैरह आपने कुछ भी आई किया हुआ है और बिना एग्जाम दिए अगर आप चाहते हैं कि आपका फ्रेंड जॉब लग जाए, तो आपके लिए फ्रेंड ये वैकेंसी बहुत शानदार होने वाला है। तो इसलिए फ्रेंड वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि फ्रेंड आपका इसमें कोई भी एग्जाम नहीं होता है। आपको ओनली फिर मेरिट पे बेस पे आपका जो कि सिलेक्शन होता है, जो कि अगर आपने टेन प्लस आपने आईटीआई किया हुआ है तो वैसे कैंडिडेट फॉर्म यहाँ पे भरेंगे। जो टेन क्लास के बाद आईटीआई कर लिए हैं वैसे कैंडिडेट के लिए फ्रेंड ये फॉर्म है। तो चलिए फ्रेंड मैं बताता हूँ। तो इसका फ्रेंड जो देख सकते हैं स्टार्टिंग डेट जो है फ्रेंड ग्यारह दो ग्यारह दिसंबर दो हजार तेईस से फ्रेंड स्टार्ट होने वाला है, जो कि इसका फ्रेंड लास्ट डेट आपका जो है कि ग्यारह एक दो हजार चौबीस रहने वाला है फॉर्म भरने का। और जो फ्रेंड मेरिट लिस्ट जो फ्रेंड आपका जारी होगा देख सकते हैं 12 फरवरी 2024 को फ्रेंड इसका मेरिट लिस्ट आ जाएगा। तो कैसे फ्रेंड इसका फॉर्म भरेंगे, इसलिए फ्रेंड मैं आपको बता दूं, मेरे चैनल पे अगर नए तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें, क्योंकि फ्रेंड जैसे इसका लिंक एक्टिव हो जाता है जो कि ग्यारह दिसंबर से होने वाला है, देख सकते हैं आप यहाँ पे मैं आपके लिए वीडियो बना के लेके आ जाऊंगा फ्रेंड आपको कैसे स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को फिल करना है बिना किसी गलती, क्योंकि फ्रेंड आपका मेरिट पे सिलेक्शन होना है तो आपको अच्छी तरह से फॉर्म को फिलअप करना है। कैसे फ्रेंड आपको परसेंटेज फिल करना है जिससे फ्रेंड आपको कोई भी दिक्कत ना हो और आपका सही तरह से मेरिट बने। तो वैसे अगर कैंडिडेट हैं जो रेलवे में इंटरेस्टेड हैं या आपने आईटीआई कर लिया टेन टेन पास के बाद, तो आप लोग जरूर इस फॉर्म को भरे फ्रेंड, आप लोग के लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। ये फ्रेंड नोटिफिकेशन का लिंक है, आप लोग जरूर एक बार चेक कर लेंगे अपने स्तर पे। मैं आपको डिटेल्स में फ्रेंड अच्छी तरह से समझा देता हूँ नोटिफिकेशन का गाइडलाइंस। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं RRC NR Delhi apprentice recruitment 2023, जो कि रेलवे रिक्वायरमेंट सेल नॉर्थ, जो कि रिगार्डिंग RRC NR का जो वैकेंसी फ्रेंड यहाँ पे पोस्ट नेम आप यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं। इसका जो स्टार्टिंग डेट मैंने आपको बताया ग्यारह दिसंबर 2023 और लास्ट डेट ग्यारह जनवरी 2024 तक आप भर सकते हैं। मतलब कि फ्रेंड आपको एक महीना का समय मिल रहा है फॉर्म भरने का। और जो फ्रेंड फीस पेमेंट का है वो ग्यारह जनवरी तक ही रखा गया है। मेरिट के लिए मैंने बता दिया आपको जो कि बारह फरवरी से फ्रेंड आपको मेरिट लिस्ट देखने के लिए मिल जाएगा। नॉर्थ रेलवे दिल्ली जोन के लिए फ्रेंड ये की वैकेंसी है जो आपका जॉब लोकेशन होगा उसकी वहां के लिए है फ्रेंड। और इसमें जो फीस लगेगा फ्रेंड दो ही कैटेगरी को फीस देना होगा, जो जनरल वाले हैं और ओबीसी वाले उसी को सौ रुपये चार्ज लगेगा। बाकी अदर में जितने भी कैंडिडेट आते हैं चाहे S C S T female candidate, उस सभी का फ्रेंड कोई भी यहाँ पे चार्ज नहीं लगता है। और यहाँ पे फ्रेंड जो कि आपका एज जो कलेक्ट होगा देख सकते हैं यहाँ पे फ्रेंड आपका ग्यारह जनवरी चौबीस, मिनिमम एज फ्रेंड आपका पंद्रह और मैक्सिमम आप चौबीस साल तक अगर आते हैं तो फ्रेंड फॉर्म को आप इजीली भर सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड आईटीआई वाले कैंडिडेट जितने भी होते हैं आप मैट्रिक के बाद आईटीआई करना होता है। अगर मैट्रिक के बाद आईटीआई किए तभी जाकर के आपका ये इस एज के बीच में आप आएंगे और फॉर्म को फिल कर पाएंगे, अदरवाइज तो नहीं कर पाएंगे।
बाकी फ्रेंड टोटल इसमें पोस्ट की बात करें तो देख सकते हैं फ्रेंड तीन हज़ार तिरानवे पोस्ट आपको देखने के लिए फ्रेंड मिलता है। काफी अच्छे खासे फ्रेंड पोस्ट है। तो वैसे कैंडिडेट जो है फ्रेंड आपको जरूर फ्रेंड फॉर्म को फिलअप करना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड आपका कोई भी एग्जाम नहीं होता है, जो मेरिट पे होता है सिलेक्शन। जैसा मैंने फ्रेंड आपको यहाँ पे दिखाया, आपका मेरिट बेस पे फ्रेंड आपका सिलेक्शन होता है। यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं पोस्ट नेम जैसा मैंने आपको बताया यहाँ पे देख सकते हैं। और जो आपका फ्रेंड जो कि पोस्ट वाइज जो वैकेंसी है किस किस जोन में फ्रेंड, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं क्लस्टर लखनऊ के लिए फ्रेंड अगर आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो वहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं किस किस डिपार्टमेंट में फ्रेंड आपका कितना पोस्ट दिया गया है और किस किस जगह के लिए। मतलब फ्रेंड इसमें आपका जो कि एक स्टेट यहाँ पे आपको देखने के लिए फ्रेंड मिल जाता है, बाई स्टेट बाई स्टेट आप यहाँ पे सारा चीज को बांटा हुआ है। तो इसको फ्रेंड आप यहाँ पे जरूर चेक करेंगे, देख सकते हैं। अगर आप यहाँ पे क्लस्टर लखनऊ के लिए फॉर्म फिल कर दे तो उसके अंदर में फ्रेंड आपको इतना पोस्ट आपको देखने के लिए फ्रेंड मिलता है, जो कि वर्कशॉप के लिए आपको यहाँ पे लोकोमोटिव वर्कशॉप इलेक्ट्रिशियन या लोकोमोटिव वर्कशॉप जो कि सी बी एल के ओ के लिए फ्रेंड आपको तैंतीस पोस्ट देखने को मिलता है। तो इस तरह से फ्रेंड यहाँ पे बताइए। या फिर क्लस्टर दिल्ली के लिए अगर फॉर्म फिल कर दे तो उसमें फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कितना पोस्ट वाइज आपको दिया गया सारा डिटेल्स, ये सारा चीज को यहाँ पे फ्रेंड चेक कर लेंगे। आप वीडियो को पॉज करके भी इसको अच्छी तरह से देख सकते हैं यहाँ पे डिटेल्स को, ये सब सारा चीज फ्रेंड देख सकते हैं। जोन वाइज इसमें फ्रेंड बांटा हुआ है। जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है फ्रेंड, सबसे बड़ी बात आपको ध्यान में रखना है जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन लगने वाला है यहाँ पे। जैसा फ्रेंड मैंने आपको शुरू में भी बताया, टेन आप पास आउट है विथ आपका जो कि फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए और आपका है वो I T I certificate आपका जो कि होना चाहिए किसी भी बोर्ड से, किसी भी रेसिडेंटल आप सर्टिफिकेट वैसा अगर आपने किया हुआ है टेन प्लस के बाद, आपने टेन के बाद आईटीआई किया हुआ है तो फ्रेंड आप इजीली फॉर्म को भर सकते हैं। जिसमें फ्रेंड आपको जो कि रिसेंटली पासपोर्ट साइज फोटो लगने वाला है, applicant signature, email ID, mobile number जो एक्टिव होना चाहिए फ्रेंड, और एक्टिव मोबाइल नंबर दे क्योंकि कंफर्मेशन आपका मैसेज पे ही आएगा, आपको ईमेल या मैसेज पे ही आएगा। सिलेक्शन का फ्रेंड यहाँ पे पोस्ट आप देख सकते हैं जो कि मेरिट लिस्ट, जैसा फ्रेंड मैंने आपको पहले भी बोला कि आप टेन प्लस अगर आईटीआई किए हुए हैं तो आपका फ्रेंड यहाँ पे किसी भी तरह का एग्जाम नहीं होता है, ओनली फ्रेंड फॉर्म भरना होता है, आपकी परसेंटेज के बेस पे आपका मेरिट बनता है और मेरिट के अनुसार आपका सिलेक्शन होता है और आपको इजीली फ्रेंड यहाँ पे जॉब मिल जाता है। तो इसमें फ्रेंड कोई भी बड़ी बात नहीं, आप लोग एक बार नोटिफिकेशन को अच्छी तरह से चेक कर लेंगे। जो डिटेल्स में है मैंने फ्रेंड आपको यहाँ पे समझा दिया, आप लोग को आई होप की समझ में आ चुका होगा। बाकी का डिटेल्स के लिए फ्रेंड आप लोग एक बार खुद से नोटिफिकेशन देख ले और आप इस सब जगहों में इंटरेस्टेड हैं फॉर्म को फिलअप करने के लिए, जॉब करना चाहते हैं ये सब जगह में, तो आप लोग फ्रेंड जरूर इस सब इसके लिए फ्रेंड फॉर्म को फिलअप करें जो कि ग्यारह दिसंबर से शुरू होने वाला है। जैसे फ्रेंड ऑनलाइन शुरू हो जाता है तो मैं अपने चैनल पे लेके आ जाऊंगा वीडियो कैसे आपको बिना गलती के step by step form fill up करना है, जिससे आपका मेरिट लिस्ट बन जाए और आपको किसी भी गलती का सामना ना करना पड़े, ना ही आपको किसी भी तरह का दिक्कत हो। तो इसलिए फ्रेंड चैनल पे नए तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें। मिलते हैं फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much watching this video friend.